हाय फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे डोनट कैसे बनाते हैं, वो भी एगलेस है। इस त्यौहार में आप इसे बनाना बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, बच्चे ना आपके दीवाने होने वाले हैं। तो आइए बिना देर की रेसिपी शुरू करते हैं। एक बोल में लेंगे two tablespoon sugar, one tablespoon yeast, one fourth cup lukewarm water. इसे मिक्स करेंगे, पानी डालेंगे और ढक के 10 मिनट के लिए साइड में रखेंगे। जब तक ईस्ट एक्टिवेट होता है, आइए डो की तैयारी करते हैं। दो कप मैदे में one fourth cup powder sugar, one third cup दही, वन टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। इसमें ये एक्टिवेट किया हुआ ईस्ट का मिक्सचर ऐड करेंगे। अगर आपका ईस्ट एक्टिवेट नहीं है तो प्लीज़ अवॉइड, क्योंकि अगर ईस्ट एक्टिवेटेड नहीं है और आप मैदे में मिला देंगे तो आपका डोनट फ्लफ़ी बनेगा ही नहीं, वो ब्रेडी और एयरी टेक्सचर में आएगा ही नहीं। इसीलिए आपको ईस्ट आपका एकदम सही हो ये आप पहले कंफर्म हो जाए, उसके बाद ही ईस्ट से काम करें। एगले मतलब विदाउट ईस्ट भी रेसिपी बनता है तो मैं कभी वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। आप मुझे नीचे कमेंट कीजिए अगर आपको विदाउट ईस्ट वाली रेसिपी चाहिए। हम चाहते हैं हमारे डोनट में बटरी टेक्सचर हो, इसीलिए इसके ऊपर मैंने टू टेबल स्पून बटर डाला और इसे मैं नीड करूँगी। बटर डालने से ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और इसे मैं ढक के साइड में रख दूँगी दो से तीन घंटे के लिए और ये डबल हो जाएगा साइज़ घंटे के बाद सेम डो से हम क्या करेंगे, एक बड़ा सा शीट बेल लेंगे और थोड़ा थिक बेलेंगे यानी मोटा।
सो गाइस चार में।
तभी क्या होगा ना, जब डोनट हम फ्राई करेंगे तो वो थोड़ा सा ऐसे फ्लफ़ी सा होगा और थोड़ा भारी सा मोटा सा रहेगा। सो या गाइस, अब क्या करेंगे, हम इसे कट कर लेंगे कुकी कटर से। अगर आपके पास डोनट कटर है तो उससे भी कट कर सकते हैं, और अगर आपके पास ये दोनों ही नहीं है तो फिर आप किसी भी डब्बे का ढक्कन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए गाइस, ये डोनट हमारा कट हो चुका है। अब इसे हम वापस से प्रूफ होने के लिए रख देंगे। थर्टी मिनट से लेके फोर्टी मिनट्स तक ये बहुत अच्छे से फूल जाएगा। तब तक हम ग्लेज़ बनाते हैं। एक कप पाउडर शुगर और दो से तीन चम्मच दूध ऐड करेंगे, वन टीस्पून वनीला एसेंस, और ये हमारा क्लासिक ग्लेज़ रेडी है डोनट के लिए। सेकेंड ग्लेज़ हम बनाएंगे चॉकलेट, तो उसमें भी one cup powder sugar, three tablespoon cocoa powder, थोड़ा सा नमक, वन टीस्पून वनीला एसेंस और तीन चार चम्मच हम इसमें दूध ऐड करेंगे और इसे हम इस तरीके से मिक्स करेंगे। हमारा चॉकलेट ग्लेज़ भी बन के रेडी है गाइस। डोनट के ऊपर वाइट चॉकलेट या डार्क चॉकलेट मत लगाइए, आप ये वाला ग्लेज़ ट्राई कीजिए और ट्रस्ट मी, <laughs> मतलब आप जो डोनट खाएंगे ना, मतलब सब ऐसे तारीफ़ करेंगे ना कि आप भी शौक में रह जाएंगे कि क्या सच में इतना टेस्टी बना है। और मार्केट में ऐसे ही ग्लेज़ का इस्तेमाल होता है। और अब मैं इसे फ्राई करूँगी लो फ्लेम पे ताकि डोनट अंदर तक अच्छे से पक जाए। और ये देखिए मैं इसे पलट के अच्छे से फ्राई कर रही हूँ और ये देखिए डोनट बहुत अच्छे से फूले हैं। और यही ट्रिक है कि हमें डोनट को ना अच्छे से फ्राई करने के लिए। और ये देखिए हमारा डोनट कैसा लग रहा है देख के, एकदम ही परफेक्ट, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ ये मेरा क्लासिक ग्लेज़ जो कि सिर्फ पाउडर शुगर से बना है और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। आ, बहुत लोगों को ये वाला ग्लेज़ ना ज़्यादा पसंद है चॉकलेट से ज़्यादा, और बच्चों को चॉकलेट वाला ग्लेज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और जब आप बच्चों के सामने कुछ ऐसी डिशेस रखते हो ना तो वो डोनट खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं।
और ये देखिए इन दोनों के ऊपर मैं थोड़े थोड़े स्प्रिंकल्स डाल रही हूँ। अगर आपके पास स्प्रिंकल्स नहीं है तो गोल्डन बॉल्स, सिल्वर बॉल्स या जेम्स या chocolate chips, white chocolate chips या चॉकलेट राइस आता है, बहुत सारी चीज़ें हैं डालने के लिए जिससे आप डेकोरेट कर सकते हैं। सो या गाइज़ अपने पसंद के अकॉर्डिंग आप डोनट को डेकोरेट कीजिए। और इसी तरीके से देखिए मैं सारे ही डोनट बनाते जा रही हूँ फ्राई कर करके। अभी भी डोनट फ्राई हो रहा है और मेरे इतने डोनट बन गए हैं। और जब आप डोनट को ग्लेज़ में डालें ना तो डोनट गर्म ही रहने चाहिए, इसी से ही वो ग्लेज़ अच्छे से पकड़ेंगे। अगर डोनट आपके ठंडे हो जाएंगे तो वो ग्लेज़ को नहीं पकड़ेगा। और अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ गाइस, देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। मैं बहुत आराम से तोड़ रही हूँ ताकि आपको एकदम अच्छे से बता सकूँ <laughs> मतलब वीडियो के ज़रिए कि ये कितना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। और ये देखिए इसके ऊपर क्रैक आ गया है जो मैंने ओ जी क्लासिक ग्लेज़ इस्तेमाल किया है। सो गाइज़ आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों के लिए तो अगर आपके घर पे बच्चे हैं ना तो ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सारे ही बच्चों को ना डोनट बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इवन मुझे भी डोनट बहुत पसंद है। सो यहाँ गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो make sure to like, share and subscribe. Follow my page and do do share this video with all of your friends and family.